SSTP CLASSES में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी आप 12वीं इतिहास Chapter 13 Mahatma Gandhi और राष्ट्रीय आंदोलन का प्रश्न उत्तर पढ़ रहे हैं। आज मैंने दूसरा प्रश्न, KisanMahatmaGandhiKoKisTarahDekhteThe? किसान महात्मा गांधी को निम्न प्रकार से देखते थे। पहला पॉइंट हितैषी के रूप में। किसान महात्मा गांधी को अपना हितैषी समझते थे। वे मानते थे कि गांधी जी भू राजस्व को कम कराने, उदारता उदारतापूर्वक भू राजस्व वसूली के लिए सरकारी और गैर सरकारी अधिकारियों, जमींदारों, जोतदारों, तालुकदारों पर दबाव डाल सकते हैं। यहाँ सरकारी में गैर सरकारी कर लीजिएगा। दूसरा पॉइंट है, हर समस्या का हल निकाल सकते हैं। किसान यह भी मानते थे कि गांधी जी किसानों को हर तरह से शोषण से मुक्ति दिला सकते हैं। गांधी जी उन्हें समझते हैं और वे उनकी भाषा में उन्हें हर समय समस्या के समाधान भी सुलझा सकते हैं। वे ग्रामीण क्षेत्रों से संबंधित समस्याओं और किसानों के कुटीर धंधों के समर्थक थे। तीसरा पॉइंट है, सभी तरह की मुक्ति दिला सकते हैं। किसान गांधी जी को जनप्रिय नेता और अपने में से एक समझते थे। उन्हें विश्वास था कि गांधी जी उन्हें अंग्रेजों की दासता, जमींदारों के शोषण और साहूकारों के चुंगल से अहिंसात्मक आंदोलनों और शांतिप्रिय प्रतिरोधों के द्वारा मुक्ति दिला सकते हैं। चौथा पॉइंट है, बाबा और महात्मा के रूप में गांधी जी को किसान गांधी बाबा, गांधी महाराज तथा महात्मा जैसे अलग-अलग नामों से जानते थे। वे जानते थे यह बाबा हम लोगों को आसानी से आज़ादी दिला सकते हैं। पांचवा पॉइंट है, चमत्कारिक व्यक्ति के रूप में। किसान महात्मा गांधी को चमत्कारिक व्यक्ति के रूप में भी देखते थे। गांधी जी जहाँ भी गए वहाँ उनके चमत्कारिक शक्तियों की अफवाहें फैल गई। कुछ स्थानों पर यह कहा गया कि उन्हें राजा द्वारा किसानों के दुख तकलीफों में सुधार के लिए भेजा गया है तथा उनके पास सभी स्थानीय अधिकारियों के निर्देशों की अस्वीकृति करने की शक्ति है। यहाँ मैंने उदाहरण लिया है कि कौन-कौन सी चमत्कारियाँ घटनाएं थी। जुआरी ने जब गांधी जी को अपशब्द कहा तो अगले दिन उसकी बकरी को चार कुत्तों ने काट खाया। इसी प्रकार गोरखपुर के एक गांव में किसानों ने शराब पीना छोड़ने का निश्चय किया। एक व्यक्ति अपने निश्चय पर कायम नहीं रहा। जब वह शराब की दुकान की तलाश में जा रहा था तो उसके रास्ते में रोड़ों की बारिश होने लगी। ज्यों ही उसने गांधी जी का नाम लिया, रोड़ों की बारिश बंद हो गई। आप फिगर में देख सकते हैं महात्मा गांधी के विभिन्न रूपों में, मुख्य रूप में। इस प्रकार ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में हमें ज़रूर बतावें बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद।